इंडस्ट्री में उन्होंने काम मांगने की भी कोशिश की, लेकिन ये कोशिश सफल नहीं हुई। बॉबी देओल और सनी देओल इंडस्ट्री के वो दिग्गज स्टार जिनकी चर्चाएँ इन दिनों खूब हो रही है, क्योंकि दोनों भाइयों की फिल्मों को दर्शक खूब पसंद कर रहे हैं। सनी देओल की किस्मत ने जहां गदर दो के साथ उन्हें फिर सुर्खियों में ला खड़ा किया, वहीं छोटे भाई बॉबी देओल अपनी आने वाली फिल्म एनिमल को लेकर सुर्खियों में हैं। क्या आप जानते हैं बॉबी देओल में अपने बुरे दौर में एक बड़े डायरेक्टर से काम मांगा था, लेकिन ऐसा इग्नोर किया जिसकी खुन्नस उन्होंने सालों बाद निकाली और फिल्म में को मुंह ताकते रह गए। क्या है वो किस्सा, चलिए बताते हैं आपको। बॉबी देओल ने करण जौहर के शो कॉफी विद करण आठ में पहुंचे, जहां वह अपने भाई सनी देओल के साथ पहुंचे थे। इस शो के दौरान उन्होंने कई मुद्दों पर बात की। ये वही शो है जहां करण अपने सवालों के साथ लोगों को कंट्रोवर्सी में फंसाते हैं, लेकिन शो में बॉबी ने करण की बोलती बंद कर दी। करण जौहर ने कभी याद नहीं किया, लेकिन कहते हैं न कि उगते सूरज को दुनिया सलाम करती है। ऐसा ही कुछ करण जौहर ने किया। अपने कमबैक से दोनों भाइयों की किस्मत चमकी तो करण ने उन्हें अपने शो में बुला लिया। देओल भाइयों के अंदर खासियत है कि वह जो है वो सच और मुंह पर कह देते हैं। साफ साफ कहा जाए तो वह दिखावा नहीं करते हैं। काम न मिलने की वजह से शराब के नशे में चूर रहते थे बॉबी। शो में करण जौहर ने बॉबी के बुरे दौर के बारे में बात की। उन्होंने बताया कि इस दौर का उन पर और उनके परिवार पर क्या प्रभाव पड़ा था। एक्टर ने बताया कि मैंने हार मान ली, मुझे खुद पर दया आने लगी। मैंने बहुत शराब पीना शुरू कर दिया, मैं घर पर बैठा था। मैं बार बार खुद को कोसता था और कहता था, लोग मुझे क्यों नहीं लेते, मैं अच्छा हूँ, वे क्यों नहीं चाहते मेरे साथ काम करने के लिए। मुझे लगता है कि मैं हर चीज़ को लेकर इतना नकारात्मक हो गया था कि मुझमें कोई सकारात्मकता नहीं आ रही थी। जब बेटे की बात सुन बेचैन हो गए थे बॉबी, उन्होंने आगे कहा कि मैंने अपने बेटे को अपनी माँ से ये कहते कहते सुना, तुम्हें पता है माँ, पापा घर पर बैठे रहते हैं और तुम रोज काम पर जाती हो। उन्होंने आगे कहा कि ये बात मेरे अंदर घर कर गई और मैंने ठान लिया कि बस अब और नहीं। कठिन समय ने परिवार ने संभाला। बॉबी ने आगे कहा कि कठिन समय में उनका परिवार हमेशा उनके साथ खड़ा रहा। मेजबान और फिल्म निर्माता करण के साथ बातचीत करते हुए उन्होंने आगे कहा, आप हमेशा किसी का हाथ पकड़कर कुछ नहीं कर सकते। फिर चीज़ें बदलने लगीं। मैं अधिक केंद्रित और गंभीर हो गया। जब बॉबी ने दिखाया करण जौहर को दिखाया, उन्होंने आगे कहा कि उस कठिन दौर में मैं बहुत से लोगों से मिला हूँ। मैंने खुद से कहा, मैं उन्हें बताऊंगा कि मैं आप सभी के साथ काम करना चाहता हूं। बॉबी ने करण से दो टूक कहा, मैं आपके पास भी आया था, आपने अभी तक मेरे साथ काम नहीं किया। बॉबी का ये दबाव सुन करण भी हैरान हो गए। हालांकि शो देखने के बाद कई लोगों का कहना है कि करण उन्हीं का साथ देते हैं जिनका अच्छा वक्त चल रहा होता है।